Kaise hain aap Sab? आप सभी का welcome है। आज की इस वीडियो में बात करेंगे करंट मार्केट सिचुएशन के बारे में, क्या मार्केट के हाल चल रहे हैं और क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स आ रही हैं, सारी इंपॉर्टेंट अपडेट भी आपके साथ कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। और crypto market अगर आप देखोगे, बिटकॉइन के जो लेवल्स हैं वो सत्रह हज़ार पे चल रहे हैं, सत्रह हज़ार आठ सौ नौ सौ पे चले गए थे because जो कल सीपीआई डेटा आया है वो एक रिलीफ वाला डेटा आया सेवन पॉइंट सेवन परसेंट। काफ़ी टाइम के बाद एक रिलीफ मिला सीपीआई डेटा की तरफ से, और जैसे ही ये रिलीफ मिला बिटकॉइन में एक जंप लगा, सोलह हज़ार तीन सौ चार सौ के जो लेवल्स चल रहे थे वहाँ से बिटकॉइन आ गया सोलह हज़ार आठ सौ नौ सौ तक भी गया। अभी जो है मतलब सत्रह हज़ार आठ सौ नौ सौ पे गया और अभी जो है लेवल सत्रह हज़ार पे चल रहे हैं बिटकॉइन के। Eight hundred and fifty seven billion dollar का पूरा मार्केट कैप है और फोर परसेंट मार्केट ग्रीन में चल रहा है ट्वेंटी फोर आवर में। अगर हम बिटकॉइन के लेवल्स की बात कर लें तो आप देखो सत्रह हज़ार सेवनटीन थाउजेंड डॉलर पे चल रहा है और sixteen thousand two hundred nineteen का लो है, एटीन थाउजेंड तक का हाई भी लगाया है। लेकिन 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 वीकेंड्स का टाइम आ रहा है, आपको पता है वीकेंड पे ज़्यादा कुछ होता नहीं है और मार्केट मुझे ऐसा लगता है कि ये एक टेम्परेरी पंप था। सीपीआई डेटा का रिलीफ ज़रूर मिल रहा है, लेकिन जो इनर सिचुएशन है, इंडस्ट्री के अंदर जो सिचुएशन चल रही है, जो इशू चल रहा है FTX वाला, वो अभी मार्केट को और भी नीचे लेके जाएगा। बिटकॉइन ने अपना नया बॉटम बनाया है तो अभी और भी तेरह चौदह हज़ार बिटकॉइन हमको जाता हुआ दिख सकता है, उसके लिए भी आप तैयार रहिएगा, है ना। यहाँ से ये मत सोचिएगा कि मार्केट बस अब ऊपर जाएगा, अब लग गया बिटकॉइन का बॉटम। नहीं, अगर बिटकॉइन का बॉटम लग गया ना जिस दिन, वहाँ से बिटकॉइन अच्छा खासा पंप भी कर जाएगा, मतलब चार पाँच हज़ार डॉलर बिटकॉइन यूं ही ऊपर आ जाएगा, है ना। अगर आप देखोगे जब सत्रह हज़ार बिटकॉइन ने टच किया था तो बीस इक्कीस बिटकॉइन वैसे ही आ गया था, तो चार हज़ार तो वैसे ही बढ़ गए थे टच करने के बाद। लेकिन पंद्रह हज़ार पाँच सौ को टच किया है तो मुझे ऐसा लगता है कि तेरह चौदह हज़ार जो है अभी बिटकॉइन और भी नीचे जा सकता है। अगर उसको तोड़ेगा तो फिर और भी नीचे दिख सकता है। अभी यहाँ पे एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट और नीचे जा सकता है। अगर बिटकॉइन नीचे जाएगा तो इथीरियम भी जाएगा, बाकी ओल्ड कॉइन्स भी जाएंगे, ठीक है। ट्वेल्व थर्टी पे इथीरियम चल रहा है, X R P Ripple zero point thirty eight dollar, B N B two ninety dollar, सबके लेवल्स आपको नीचे देखने को मिलेंगे और सब अभी अच्छा खासा ग्रीन में चल रहे हैं, है ना। पॉलीगॉन देखोगे तो one point zero three dollar पे आ चुका है, टेन नंबर की सबसे बड़ी cryptocurrency. और Dogecoin के price zero point zero eight four पे आ चुके हैं। तो पॉलीगॉन फिर से पंप कर रहा था और अगर बिटकॉइन का लेवल नीचे आया थर्टीन थाउजेंड फोर्टीन थाउजेंड तो सभी ओल्ड कॉइन्स आपको और भी नीचे आते हुए दिखेंगे। इसलिए हम कह रहे थे कि जो भी करना है आपको थोड़ा थोड़ा करना है, D C A, S I P, है ना, जो भी करना है थोड़ा थोड़ा खरीदना है, ज़्यादा नहीं खरीदना है अभी, क्योंकि मार्केट के अभी लेवल्स यहाँ से ऊपर ही जाएंगे ये चीज़ कंफर्म बिल्कुल भी नहीं है। और हो सकता है ये नवंबर दिसंबर जो लास्ट मंथ है ट्वेंटी ट्वेंटी टू के, ये भारी मंथ पड़ जाए मार्केट के ऊपर और यही आखिरी मंथ हो मार्केट को नीचे धकेलने वाले हैं ना, तो ये भी हो सकता है। तो अभी जो है सिचुएशन आप देख रहे हो, ऑल्ट कॉइन्स की पंप कर रहे हैं, बिटकॉइन का जो एक पंप आया सीपीआई डेटा से, तो ऑल्ट कॉइन्स भी पंप कर रहे हैं। shiba inu भी zero point four five time zero ninety nine twenty six पे आ चुका है, फिर से टेन के लेवल्स पे आ चुका था, फिर फिर से पाँच जीरो पे आ चुका है, है ना। तो ये कुछ करंट हाल है बिटकॉइन का, इथीरियम का और crypto market का। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं shiba inu की बर्निंग की, कितनी बर्निंग हुई है shiba inu की लास्ट ट्वेंटी फोर आवर में। थर्टी फोर मिलियन टोकन जो है यहाँ पे बर्न हो चुके हैं लास्ट ट्वेंटी फोर आवर में, और आठ सौ बीस परसेंट, जी हाँ एट हंड्रेड एंड ट्वेंटी परसेंट तक जो है shiba inu का बर्न रेट भी इंक्रीज हो गया है इतनी बर्निंग से। आपको पता है एफ टी एक्स एक तरह से दिवालिया हो चुकी है, और अगर आप यहाँ देखो जो एफ टी एक्स यू एस है, मतलब यू एस में जो F T X U S users के लिए जो एक्सचेंज है एफ टी एक्स की ही, और F T X U S warn user trading could be halted in a few days, और कुछ दिन में एफ टी एक्स यू एस के ऊपर भी जो है यहाँ पे ट्रेडिंग रुक जाएगी। Founder Sam Bankman Fried has insisted that his cryptocurrency exchange FTX US is insulted insulated from ongoing liquidity crunch of the international FTX.com। तो FTX exchange एक तरह से जो है धराशायी हो चुकी है, और यहाँ पे जो है ये भी ट्रेडिंग अब रुक जाएगी FTX US की। तो आपको पता है FTX exchange दिवालिया हो चुकी है, और FTX के जो मालिक थे ना वो सैम बैंकमैन फ्राइड थे। इनका नाम क्रिप्टो बिलियनेयर्स में आता था। Binance सीजी के बाद अगर कोई बिलियनेयर था क्रिप्टो बिलियनेयर, वो सैम थे। और सैम की जो नेटवर्थ है एफ टी एक्स एक्सचेंज के धराशायी होने के बाद सैम बैंकमैन की जो नेटवर्थ है वो यहाँ पे 94 परसेंट तक कम हो चुकी है, मतलब साफ हो गई, चली गई। और ये कितनी नेटवर्थ इनकी गई है अगर आप अंदाज़ा लगाओगे, यहाँ पे crypto genius वो lost 14.5 billion dollar in a single day. 14.5 billion dollar इनका साफ हो गया, एक लाख करोड़ से ज़्यादा, एक लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा इनकी नेटवर्थ भी चली गई एफ टी एक्स के धराशायी होने से, है ना। बहुत बड़ा लॉस यहाँ पे, बहुत बड़ी कमी इनकी नेटवर्थ के अंदर भी आई है। बिलियनेयर की लिस्ट से भी अब सैम बैंकमैन जो है हट चुके हैं, और इतनी इनकी जो वेल्थ है वो चली गई है एफ टी एक्स के दिवालिया होने से। तो बिल्कुल सैम बैंकमैन का भी यहाँ पे पूरी नेटवर्थ 94 परसेंट तक जो है साफ हो गई है, जो कि एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा बनती है, 14.5 बिलियन डॉलर। नेक्स्ट अपडेट आ रही है बिटकॉइन को लेके। Over two lakh fifty 250 मिलियन डॉलर के जो बिटकॉइन है वो विड्रॉन हुए हैं कहाँ से, FTX एक्सचेंज के ऊपर से। लेकिन एक ग्रुप ऐसा है इनमें से जिनमें एक इन्वेस्टर्स का एक ग्रुप ऐसा है जिन्होंने अपने बिटकॉइन को टच तक नहीं किया है FTX एक्सचेंज के ऊपर से। आपको पता है FTX का क्या कुछ इशू हो चुका है और ब्लॉकचेन मैट्रिक प्लेटफॉर्म ग्लासनोड का ये रिपोर्ट बता रही है कि FTX witness a massive bitcoin outflow amid news of liquidity challenges at the crypto exchanges. और अप्रोक्सीमेटली 14,500 bitcoin left FTX at the height of the panic cause by information filtering out the. तो 14,500 बिटकॉइन यहाँ पे विड्रॉ हुए हैं, लेकिन कुछ ग्रुप ऐसा है इन्वेस्टर का जिन्होंने अपने बिटकॉइन को टच तक नहीं किया है, है ना। विड्रॉ तो हुए हैं लेकिन कुछ बिटकॉइंस को अभी तक टच नहीं किया गया और 250 मिलियन डॉलर के बिटकॉइन बाहर हो चुके हैं FTX से। जिस तरह से FTX धराशायी हुई है उसको देखते हुए over 80,000 BTC leave exchanges wallet as trader lose confidence in centralised exchanges. तो बिल्कुल एक बड़ा क्वेश्चन, एक बड़ा सवाल यहाँ पे ज़रूर खड़ा हो गया है कि एक्सचेंजेस जिस तरह से दिवालिया हो रही हैं, मतलब FTX एक बड़ी एक्सचेंज थी, छोटी एक्सचेंज भी नहीं थी, और कहीं ना कहीं अस्सी हज़ार बिटकॉइन जो है निकल चुके हैं। और financial turmoil by the FTX liquidity crisis has led to investor withdrawing their bitcoin from centralized exchange wallet. और यहाँ पे 80,000 बिटकॉइन अब तक जो है निकल चुके हैं सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेस से, है ना। सब देखते हुए कि जो FTX का हाल हुआ है कहीं बाकी एक्सचेंज का ना हो, और ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि मार्केट में बहुत सारी एक्सचेंजेस हैं, बहुत सारी एक्सचेंजेस हैं और एक मार्केट एक एक्सचेंज धराशायी होती है तो क्या होता है आप देख सकते हो। नेक्स्ट अपडेट आ रही है ब्लॉकफाई की तरफ से। लेट्स सी हाउ मच, अगर आप देखोगे यहाँ पे BlockFi now suspend user withdrawals. तो ब्लॉकफाई ने भी जो है विड्रॉल्स को रोका है और let's see how much money BlockFi has left now and we analyse six wallet of BlockFi on Ethereum and found that he has only 18.37 million dollar left, including 10,598 इनके पास इथीरियम है, 13.3 मिलियन डॉलर के, 3 मिलियन USDC है, 2.9 मिलियन बैट है, मतलब बेसिक अटेंशन टोकन, और चार लाख सेवेंटी एट थाउजेंड USDT और फोर्टी एट थाउजेंड यूनिस्वैप। तो ब्लॉकफाई भी अब यहाँ पे प्रॉब्लम में दिख रहा है और इसने भी जो है विड्रॉल्स को रोक दिया है। सारी चीज़ें जो हैं आप देख सकते हो FTX को लेके यहाँ पे होती हुई। नेक्स्ट अपडेट है bitgert को लेके एक और एक नई पार्टनरशिप होती हुई। यहाँ पे कल भी एक पार्टनरशिप हुई थी, आज फिर एक पार्टनरशिप यहाँ पे। और अगर आप यहाँ पे देख आई वेंट पे के साथ जो है यहाँ पे bitgert की बी राइज की जो है यहाँ पे पार्टनरशिप हुई है। और I went pay a payment system that allow to accept payment in cryptocurrency in vending machine and points of sale. तो लगातार bitgert जो है अपनी पार्टनरशिप्स कर रहा है और आई वेंट पे के साथ जो है यहाँ पे अब नेक्स्ट पार्टनरशिप होती है bitgert की। नेक्स्ट अपडेट है baby dogecoin को लेके। Baby dogecoin अगर आप देखोगे, once again a most used smart contract among top 4000 BSC whales in the last 24 hours। मतलब 4000 Whales, BSc Whales में baby dogecoin नज़र में रहता है और इस बार जो है 4000 Whales की नज़र में आया है baby dogecoin. Most use smart contract रहा है 4000 BSC Whales के अंदर और ये काफ़ी अच्छी बात है baby dogecoin के लिए, क्योंकि जितना ज़्यादा Whales की तरफ से Support मिलेगा, एक्यूमुलेशन होगा, baby dogecoin भी अच्छा कर सकता है फ्यूचर में। तो आज की इस वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। अगर वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक है, वहाँ भी फॉलो कर लेना, वहाँ भी अपडेट आपको मिलते रहते हैं। ठीक है, किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।